नमस्कार, Live Cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। बिहार में जातीय जनगणना को लेकर चर्चा काफी तेज है। तो बता दें कि बिहार में दो चरण में जातीय जनगणना होनी है। पहले चरण की बात करें तो पहले चरण 7 जनवरी से 21 जनवरी तक गणना जो है वो होगी और वहीं दूसरे चरण की बात करें तो दूसरे चरण की जो जातीय जनगणना है वो एक अप्रैल से तीस अप्रैल के बीच होगी। पहले चरण में तमाम डिटेल्स होंगे, घर के जो नंबर है वो होंगे, सदस्यों के नाम होंगे और घर के मुखिया कौन है उन सभी सदस्यों के साथ मुखिया के नाम जो है वो दर्ज किए जाएंगे और फिर रजिस्टर में डाले जाएंगे। वहीं दूसरे चरण की बात करें तो दूसरे चरण की जो गणना है उसमें तमाम डिटेल्स होंगे कि आखिर बिहार से बाहर जितने भी लोग रह रहे हैं, दूसरे शहर में रह रहे हो, दूसरे राज्य में रह रहे हो या फिर दूसरे देश में रह रहे हैं, उनकी भी सारी डिटेल्स जो है वो रखी जाएगी। इन सब के साथ हम आपको बता दें कि पहले चरण में सात से इक्कीस जनवरी के बीच मकान की नंबरिंग के साथ साथ घर के मुखिया कौन है और उनके सदस्यों के नाम दर्ज किए जाएंगे। इसे पोर्टल पर अपलोड किया जाएगा, जिससे कि दूसरे चरण में जो गणना होगी उसमें होने वाले परेशानी को दूर किया जाएगा और ये जो तैयार होगी सूची उसके मिलान करने के साथ ही दूसरे चरण की जो गणना है वो होगी। बता दें कि पहले चरण में गणना कर्मी प्रत्येक घर में रहने वाले लोगों के कच्चा घर, पक्का घर की स्थिति कैसी है वो सारी डिटेल्स, जमीन की स्थिति, वार्षिक आमदनी क्या है उसके बारे में डिटेल्स होंगे, घर के सदस्यों की शैक्षणिक स्थिति क्या है, रोजगार है, सरकारी है या निजी है, ये तमाम डिटेल्स दिए जाएंगे। वही हम आपको बता दें कि जातीय आधारित गणना के लिए मास्टर ट्रेनरों को गुरुवार से विपार्ड में प्रशिक्षण दिया जाएगा। सामान्य प्रशासन विभाग के विशेष सचिव मोहम्मद सोहेल ने प्रशिक्षण के दौरान जातीय आधारित गणना के लिए तैयार करने वाले ब्यौरा से अवगत कराया। प्रशिक्षण कार्यालय में सामान्य प्रशासन विभाग के प्रधान सचिव बी राजेंद्र भी मास्टर ट्रेनरों से रूबरू हुए। पहले दिन जो पहले चरण में जो गणना होगी इसके बारे में बता दें तो वो पटना, समस्तीपुर, पूर्वी चंपारण, मधुबनी, पश्चिमी चंपारण व मुजफ्फरपुर जिले के मास्टर ट्रेनरों को प्रशिक्षण दिया गया। वहीं 10 बजे से शाम 5 बजे तक प्रशिक्षण कार्यक्रम में पटना जिले से 9 मास्टर ट्रेनरों के अलावा कुल चौवन जो मास्टर हैं उनकी ट्रेनर शामिल हुए। वहीं बता दें आपको किस तरीके से इतने ट्रेनरों को प्रशिक्षण दिया गया और सरकार के पास अभी फिलहाल 204 जातियों की सूची है। इसे इतर कोई जाति का होने वाले प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने पर भी गणना होगी और इसका सर्वे सीओ कार्यालय से होगी और जाति आधारित गणना में उपजाति का कोई भी प्रावधान नहीं है। तो इस तरीके से अभी जातीय जनगणना जो है वो बिहार में दो चरण में होने वाले हैं। पहले चरण की गणना सात जनवरी से इक्कीस जनवरी होगी, जिसमें तमाम डिटेल्स होंगे, हाउसिंग नंबर होंगे, सदस्यों के नाम, कौन क्या करता है नहीं करता है, सरकारी नौकरी है या फिर प्राइवेट नौकरी है, उन तमाम की डिटेल्स जो है वो पोर्टल पे अपलोड होंगे, जिससे कि दूसरे चरण की जो गणना है यानी कि एक अप्रैल से तीस अप्रैल के बीच जो गणना होने वाले हैं उसमें तमाम डिटेल्स होंगे जो कि इसी से मिलान करके गणना की जाएगी।
और बिहार से बाहर दूसरे राज्य में जो लोग रह रहे हैं या फिर दूसरे शहर में जो लोग रह रहे हैं उनकी भी गणना होगी। तो फिलहाल इस वीडियो में आज बस इतना ही। बाकी के खबरों के लिए देखते रहे Live Cities. धन्यवाद।